नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रमेश जोशी आज आपको टोटकों की जटिल समस्या या भाग्य में बाधा हर टोटके की काट के बारे में बताऊंगा कि किस तरीके से आपके ऊपर अगर कोई टोटका हो गया तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं, उनकी काट आपको मैं बताऊंगा। हर चीज़ की काट है, हर समस्या का समाधान है, हर ताले की एक चाबी है। तो आपको किसी भी तरह की समस्या समाधान के लिए तैयार रहना है। दुख है तो सुख भी है, इंसान है तो भगवान भी है। तो आपको शैतानों से डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई भी शैतान अगर किसी भी तरह का आपके साथ उसने टोटका किया है तो आपको कुछ नहीं करना है। कुछ मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से उन टोटकों से आपको बचना है। सबसे पहले तो आपको सफ़ेद आंकड़े का जो पौधे की ना जड़ को गले में बांध लेना है। इससे जो पीड़ित व्यक्ति होगा, जिसके ऊपर भी वशीकरण किया हो या उसके ऊपर टोटका किया हो, तो उसको इससे तुरंत राहत मिलेगी। दूसरा, शनिवार वाले दिन आपको क्या करना है, लोबान, गंधक, काली मिर्च और राई को सात बार हनुमान जी के ऊपर से उतार कर कुछ दिन जो भी पीड़ित व्यक्ति है उसकी पॉकेट में रखना है, ताकि वो उसका असर उसके ऊपर आए और कुछ दिनों पश्चात जब लगे कि अब रोगी सही हो चुका है, हमारा पीड़ित सही हो चुका है, तो उसको आप बाहर एक तसले के अंदर कुछ कोयले लेकर उसके अंदर उसको जला दें, ताकि जो वो बुरी ताकत थी वो वहीं पर ख़त्म हो जाए। उसके अलावा कुछ जावित्री, गायत्री और केसर तीनों का धुआं भी समय समय पर आप अपने घर में करते हैं, उससे भी जो अल्लाह बलाएँ हैं वो ख़त्म होती रहती हैं। उसके अलावा भी अगर कई बार क्या होता है कि बहुत ज़्यादा समस्या है तो उसके लिए समस्या ये है कि आपको नींबू को 21 बार जिस रोगी है उससे उतार कर उसे चौराहे पर रख के आना है और उसके बाद उसे पलट के नहीं देखना। वो समस्या भी चौराहे पर अगर किसी का पैर पड़ जाता है तो वो समस्या भी वहाँ समाप्त हो जाती है। इसके साथ ही साथ अगर किसी का लाल कपड़े में बांध कर रखें आप, तुगर के एक बीज है उसको लाल कपड़े में बांध कर रखें, उससे भी ये प्रभाव की समस्या खत्म हो जाती है।